आज हम बनाएँगे छोले, वो भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो छोले बनाने के लिए मैंने यहाँ पर काबुली चना लिया है तो मैंने इसे पहले से ही उबाल कर रखा है। तो आपको क्या करना है कि काबुली चना लेना है, उसे धोकर कुकर में पानी डालकर उसमें हल्दी और नमक डालकर तीन सीटी मीडियम फ्लेम पर लगाना है आपको। तो पानी आप थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करें, जब तक चना डूब जाए उससे थोड़ा सा ज़्यादा। तो ये देखिए तीन सीटी के बाद मैंने इसे निकाल लिया है। अब छोले बनाने के लिए हम एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। तो सरसों का तेल ही हमें यूज करना है। यहाँ हमने ले लिया है एक छोटे चम्मच जीरा, इसे चटक जाने दें तेल में अच्छे तरीके से। अब हम यहाँ पर डाल देंगे दो तेज पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च। बस इन सारे मसाले को अच्छे से हम चटक जाने देंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने चार से पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और इसे मैंने लंबे लंबे भाग में कट कर दिया है। और बस प्याज को हमें अच्छे तरीके से तेल में मिक्स कर देना है और प्याज को हमें भून लेना है। तो प्याज को हमें इतना भूनना है ताकि प्याज जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से गल जाए। तो बस इसे कुछ देरी देरी पर हमें ठहर ठहर कर इसे चलाना है। और ये देखिए मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ही चलाया है और आप देख सकते हैं कि प्याज गलने की कंसिस्टेंसी में आ गई है। तो जब इस तरीके से हो जाए प्याज तो आपको क्या करना है कि कलछी से इसे प्रेस कर कर के इसे अच्छे तरीके से चलाना है ताकि प्याज जो है अच्छे तरीके से और गल जाए, मतलब कि अच्छे से मिक्स हो जाए पेस्ट की तरह। ये देखिए कलछी से इस तरीके से मिक्स कर कर के चलाना है, ये देखिए। और आप देख रहे हैं इसे मैंने तीन से चार मिनट के लिए और पकाया है और आप देख सकते हैं कि प्याज जो है कितने अच्छे तरीके से गल गई है। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें चाहिए। ये देखिए। और अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर। तो इसे भी मैंने बारीक काट लिया है और इसे हम डाल देंगे प्याज में। और इन दोनों को अच्छे तरीके से एक बार हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर फ्लेम का भी मीडियम ही रखना है। अब टमाटर को गलने के लिए इसमें हम डाल देंगे स्वादानुसार नमक। तो ध्यान रहे कि हमने नमक छोले उबालने में भी डाला था, तो नमक उसी हिसाब से डालें। और जैसे ही आप इसमें नमक डालेंगे तो टमाटर जो है जल्दी से गलना शुरू हो जाएगी। तो इसे दो से तीन मिनट से ज़्यादा समय नहीं लगेगा गलने में, बस इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से आप चलाते रहें।
और ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से टमाटर और प्याज बिल्कुल एक दूसरे में घुल मिल जाएगी, बिल्कुल इस तरीके से। और बस अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। अगर मैं चम्मच से बोलूँ तो ये तीन चम्मच है। और बस इसे अच्छे तरीके से हमें डाल देना है। और इसमें हम डाल देंगे यहाँ हल्दी पाउडर आधा चम्मच। यहाँ आप अपने तीखा अनुसार लाल मिर्च पाउडर ऐड करें और यहाँ एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर। अब सारे मसाले को हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। और यहाँ फ्लेम को हमें हाई नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर ही, मीडियम से थोड़ा सा कम रखें। और इस मसाले को हमें अच्छे तरीके से भून लेना है। और मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक कि ये तेल रिलीज ना करने लगे। तो बस कुछ मिनट रुक रुक कर इस मसाले को अच्छे तरीके से हमें भून लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पर तीन मिनट के लिए अच्छे से भूना है लो फ्लेम पर, लो से मीडियम फ्लेम पर। और आप देख सकते हैं मसाले कितने अच्छे तरीके से भून गई है। और फ्रेंड्स ये बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि इसमें प्याज नज़र आ रहा है या फिर टमाटर, बिल्कुल एक फ़ाइन पेस्ट तैयार हो गई है। और ये देखिए तेल भी रिलीज करने लगी है। और यहाँ पर मैंने लिया है तीन बड़े साइज़ के उबले हुए आलू। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसमें डालना चाहें तो डालें, वरना स्किप करें। तो यहाँ पर जैसे मैंने आलू डाला है तो आप ना डालना चाहें तो डायरेक्ट आप यहाँ पर डाल दें जो आपने छोले उबाल कर रखे हैं उसको। और अगर आपने आलू का यूज़ किया है तो बस इसे एक से दो मिनट के लिए इसे अच्छे से भून लेना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे छोले जो हमने उबाल कर रखा है, और छोले में जो पानी है वो भी इसमें डाल दें। और यहाँ पर आप अपने अनुसार ग्रेवी रख सकते हैं, कम या फिर ज़्यादा। तो देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी, ये ज़्यादा सूखा सूखा लग रहा है तो यहाँ पर मैंने पानी और ऐड कर दिया है। और बस अब इसे हम कवर कर देंगे। कवर करके हम इसमें एक उबाल आने देंगे मीडियम फ्लेम पर ही। तब तक हम दूसरा प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच जीरा लिया है, आधे छोटे चम्मच काली मिर्च और यहाँ एक छोटी इलायची, तीन से चार लौंग लिया है और थोड़े से दालचीनी लिया है। अब इनका हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। और ये देखिए इसमें एक उबाल आ गया है। और फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया लग रही है हमारे छोले। तो जो हमने जो सूखे मसाले लिए थे, खड़े मसाले, उसे हमने अच्छे तरीके से पीस लिया है और पीस कर उबाल आने के बाद ही इसमें डालना है। और यहाँ हमने आधा छोटे चम्मच चिकन मसाला पाउडर डाला है।
और अब इसमें हम डाल देंगे ऊपर से धनिया पत्ती, जिससे कि स्वाद और भी बढ़ जाए। और ये देखिए, बस ये हमारा जो छोला है ऑलमोस्ट पक ही चुका है, लेकिन इसे हम दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर ही, ताकि जो हमने अभी मसाले डाले हैं ना वो अच्छे तरीके से छोले में मिल जाए। बस इसे कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे दो मिनट के लिए और पकने देंगे। और दो मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएँगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए बिल्कुल चिकन जैसा लगेगा छोला। अगर आपने इस तरीके से बनाया तो हमने जो ऊपर से मसाले डाले हैं बहुत ही अच्छी लगती है फ्रेंड्स इस तरीके से बनाकर खाने में। अगर आपने इस तरीके से ट्राई नहीं की है तो प्लीज़ एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए हमारी ग्रेवी भी बिल्कुल अच्छे तरीके से है, ना ज़्यादा कम है ना ज़्यादा है। और बस ये हमारा छोला बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर फ्लेम को हम बंद कर देंगे। और ये जो आपको थोड़ी सी ग्रेवी लग रही है ना ज़्यादा, तो बंद करने के बाद फ्लेम ये जो ठंडी होगी छोला तो ये और भी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। तो बस आप इसे प्लेट में सर्व कर लें या फिर चावल के साथ खाएं, पूरी के साथ खाएं। तो देखिए मैं आपको प्लेट में निकाल कर दिखा रही हूँ। और बस इसे हम गार्निशिंग कर देंगे धनिया पत्ती से, प्याज से, आप अपने मनपसंद जैसे भी करें। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.